रिसर्च टूल्स की गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं और एक और क्लासिफिकेशन जो आपको अमूमन लिटरेचर में मिलती है टेस्ट की, वो है Projective Tests. Projective Tests जो हैं बुनियादी तौर पे उन स्टडीज़ में इस्तेमाल होते हैं जहाँ पे हम किसी शख्स के, यानी जो मेरे रिसर्च का सब्जेक्ट है, इंडिविजुअल है या कोई ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स है, उनके अनकॉन्शियस थॉट्स या फीलिंग्स या मोटिवेशन को देखना चाहते हैं। यानी अमूमी तौर पे वो ख़ुद भी उनसे बहुत शनासा नहीं हो सकते, लेकिन उनके अनकॉन्शियस में, सबकॉन्शियस में कहीं कोई चीज़ें मौजूद हैं और मेरी रिसर्च उन चीज़ों को एक्सप्लोर करने पे फोकस करती है। तो ऐसे काम के लिए अमूमन हम जो है वो आ, ये Projective Tests इस्तेमाल करते हैं। इसमें बुनियादी आइडिया सिंपल सा है कि आप कोई भी एम्बिगुअस चीज़ उनके सामने प्रेजेंट कर देते हैं, एब्स्ट्रैक्ट चीज़ उनके सामने रख देते हैं। कोई इमेज हो सकता है, कोई लफ्ज़ हो सकता है, कोई इनकम्प्लीट सेंटेंस हो सकता है, ओपन एंडेड सी कोई चीज़ होती है which is open to multiple interpretations. So आप कोई भी टेस्ट बना लें, आप किसी तरह का भी इसमें टूल बनाइए, आपके जहन में ये बात क्लैरिटी से रहनी चाहिए कि इसके ज़रिए, इसके अंदर जो भी हम टास्क बनाएंगे वो अपनी नेचर में ओपन होना चाहिए, ओपन टू मल्टीपल इंटरप्रिटेशन। यानी आपके जहन को, जिसने उसको हल करना है, जिसने उस टेस्ट को अटेम्प्ट करना है, उसके पास ये गुंजाइश हो कि वो उसको अपने सबकॉन्शियस, अपने अनकॉन्शियस रादर जो है उसके मुताबिक अगर उसको ट्विस्ट देना चाहे, उसकी इंटरप्रिटेशन करना चाहे, तो वो खुलकर सामने आ जाए। सो आप इसमें इस तरह के कोई भी एब्स्ट्रैक्ट चीज़ उसके सामने रख देते हैं। मसलन अगर मैं चलूँ तो सेंटेंस कंप्लीशन टेस्ट इसकी एक एग्जांपल है। आप कोई एक इनकम्प्लीट फ़िक्रा लिख देते हैं जिसके आगे उसको मुकम्मल करने के लिए किसी भी तरह की कोई चीज़ लगाएं तो वो मुकम्मल हो जाता है। मैं रोड एक्सीडेंट में ज़ख्मी हालत में पड़े हुए शख्स को देखकर आगे खाली छोड़ दीजिए।
आप कोई एब्स्ट्रैक्ट इमेज लगा दीजिए और कहिए कि इसमें आपको क्या नज़र आ रहा है, वह ये एक और तरह का टेस्ट हो सकता है। सेंटेंस कंप्लीशन में बेसिकली कि टेक्स्ट लिखा होगा और उस टेक्स्ट को आगे से आप इस तरह से ओपन छोड़ देंगे कि उसको उसको पूरा करने के लिए हर आदमी जो चाहे लिख सके और वो मुकम्मल हो जाए, और फिर उसके जो जिस राइटअप से वो उसको मुकम्मल करेगा वो राइटअप आप पे उस शख्स के बिलीव्स को, उसके एटीट्यूड्स को, उसके इमोशंस को अयां करेगा। आपको ये पढ़ने का मौका मिल जाएगा कि वो अपने जहन में, अपने कहीं कॉन्शियस के किसी हिस्से में इस मौजू पे क्या सोचता है। जो डोमिनेंट थॉट उसके कॉन्शियस में होगी वो आपके सामने आ जाएगी। तो आप इस तरीके से इन Projective Tests के ज़रिए से इन हिडन इमोशंस को, हिडन फीलिंग्स को स्टडी कर सकेंगे लोगों की शख्सियत को समझने के लिए। इसी तरह इसकी एक और एग्जांपल है ड्रॉ अ पर्सन टेस्ट। आप कहते हैं कि किसी कोई आप पिक्चर बनाइए किसी चीज़ की, और नहीं कहना, अपना आप ड्रॉ करिए, अपनी पिक्चर बनाइए, अपने किसी टीचर की पिक्चर बनाइए, अपने आइडियल टीचर की पिक्चर बनाइए। जब वो पिक्चर ड्रॉ करेगा तो उस पिक्चर्स में वही फीचर्स डोमिनेंट होंगे जो उसके अनकॉन्शियस में कहीं पड़े हुए हैं, जहन के किसी हिस्से में छुपे हैं, जो कि वो इस, इस ज़रिए से वो आपके सामने रख देगा। इसी तरह से कैट टेस्ट एक और चीज़ है, चिल्ड्रन ए परसेप्शन टेस्ट है। इससे कैट टेस्टों से क्या मुराद है जी? कैट या टैट टेस्ट आप कह लीजिए, दो तरह की वेरिएशंस हैं। ये डिज़ाइन किए जाते हैं कि बच्चे पिक्चर्स के इस्तेमाल से चीज़ों को रिलेट कर सकें, एक्सपीरियंसेस को, मुख्तलिफ़ तरह के डेवलपमेंटल लेवल्स को के साथ रिलेट कर सकते हैं अपने एक्सपीरियंसेस को। अब इस प्रोसेस के ज़रिए से आपको उनके जो थॉट्स हैं या उनके जहनों में जो चीज़ें छुपी बैठी हैं वो आपको देखने में मदद मिलती है। वर्ड एसोसिएशंस हैं, आप एक सेट ऑफ वर्ड्स दे देते हैं, मुख्तलिफ जगह एक प्रेजेंट करते हैं एक सीरीज़ ऑफ वर्ड्स और कहते हैं इसको मुख्तलिफ शक्लों में कनेक्ट कीजिए, और लेकिन इसमें भी ध्यान ये रखना है कि उसके उन लफ्ज़ों में ये गुंजाइश होनी चाहिए कि उनको एक से ज़्यादा तरीक़ों से आपस में कनेक्ट करके मीनिंगफुल चीज़ें बनाई जा सकती हैं। सो, इससे आपको उनके अंडरलाइंग साइकोलॉजिकल एसोसिएशन समझ आती हैं, जो उसको हल करता है वो उन लफ्ज़ों को किस किस तरीके से जोड़ता है।
ये जोड़ने का अमल और उससे नई चीज़ें बनाने का अमल जो है, ये आपको उसके सबकॉन्शियस के बारे में अवेयरनेस देता है। तो ये Projective Tests लोगों के फीलिंग्स को, इमोशंस को, सबकॉन्शियस में पड़ी हुए रवैयों को, बिलीव्स को समझने में हेल्प देने में हेल्प देते हैं। आप देखिए कि ये एरिया बहुत ज़्यादा अनएक्सप्लोर्ड एरिया है एजुकेशन के फील्ड में, ख़ास तौर पे एजुकेशनल रिसर्च में, क्लासरूम्स में उन बच्चों को समझने में जो अमूमी तौर पे इंट्रोवर्ट होते हैं, अपनी चीज़ों का इजहार नहीं करते, उनसे मुतल्लिक जब भी आपको कुछ काम करना हो तो ये टेस्ट इस्तेमाल किए जा सकते हैं। इस तरह के बेशुमार टेस्ट और इन क्लासिफिकेशन जो मैंने आपके सामने रखी, ये चार कैटेगरीज, इसके अलावा भी बहुत सारे टेस्ट ऐसे पाए जाते हैं। आप सर्च करिएगा इंटरनेट पे किसी भी वेब इंजन पे तो आपको इसकी और बेशुमार मिसालें मिल सकती हैं कि ये किस किस नौइयत के हो सकते हैं।